Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय पर क्या करंट एनर्जीज है डियर गाइस आपके पास की देखेंगे tarot card में। सो जनरल रीडिंग है ये और टाइमलेस रीडिंग है। जनरल रीडिंग है, सभी लोग देख सकते हैं। ऑल साइन रीडिंग है, एनर्जीज मैच करे तो देखिए और एनर्जीज मैच नहीं करती है तो इस रीडिंग को आप छोड़ सकते हैं, सो नो प्रॉब्लम। सो आज की जो एनर्जीज है सिर्फ ये देखेंगे कि क्या आपके पर्सन जो है उनकी फीलिंग्स आपके लिए ट्रू है, उनकी जो भावनाएं हैं वो आपको लेकर ट्रू है या फिर जो भावनाएं हैं या जो उनकी फीलिंग्स हैं वो आपके लिए ट्रू नहीं है। मतलब लाइक अभी तक जो उनकी भावनाएं थी या जो उनकी फीलिंग्स थी आपके लिए, उसमें क्या एनर्जीज निकल कर आ रही है, क्या वो सच थी, ट्रू थी, या फिर एक धोखा था, या फिर वो झूठ बोल रहे हैं, या फिर अभी अगर मान लीजिए एनर्जीज़ में इस टाइप की एनर्जीज़ हो रही है उनकी कि वो नाराज़ हो रहे हैं, गुस्सा हो रहे हैं, ठीक रहे, आपसे बात नहीं कर रहे हैं, तो इस समय पर क्या एनर्जीज़ है, तो सारी चीज़ों को देखेंगे। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। तो आपके पर्सन की जो एनर्जीज़ है वो आपको लेकर क्या है। सो फर्स्ट कार्ड यहाँ पर move, just breathe, first second card, okay. So क्या एनर्जीज़ है, देखिए फीलिंग्स में यहाँ पर मैं आपके पर्सन क्या uh, देख रही हूँ, जो एनर्जीज़ आ रही है फर्स्ट कार्ड की, जैसे कि आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है, ठीक है, इस समय इनकी एनर्जीज़ में स्ट्रेस हो रहा है, क्योंकि जनरल रीडिंग है, जनरल एनर्जीज़ है, कलेक्टिव रीडिंग है ये। सो uh, पता नहीं किसकी एनर्जीज हो सकती है, किसी की जो भी, लेकिन एनर्जीज़ में यहाँ पर आ रहा है कि स्ट्रेस है एंड बहुत ज़्यादा मतलब प्रेशर में है माइंड, ठीक है। थर्ड पर्सन का एक तो प्रेशर है, फैमिली का मेरे को यहाँ पर ज़्यादातर दिखाई दे रहा है कि फैमिली बहुत ज़्यादा मतलब फैमिली की वजह से बहुत ज़्यादा दिमाग में टेंशन है, फैमिली की वजह से बहुत ज़्यादा माइंड में स्ट्रेस हो रहा है एंड फैमिली की वजह से ही कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में दूरियां नज़र आ रही हैं, ठीक है। आपके पर्सन की एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग वो आपके साथ रहना चाहते हैं, लेकिन फैमिली का जो जो फैमिली का जो मतलब बाउंडेशन है या जो फैमिली का बर्डन है, उस वजह से आ, कहीं ना कहीं उनको बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से मेंटली स्ट्रेस या फिर बहुत ज़्यादा मतलब फैमिली के अगेंस्ट नहीं जा जा नहीं पा रहे हैं, आपसे दूर जा नहीं पा रहे। मतलब यहाँ पर एनर्जीज़ क्या बन रही है कि उनकी जो फीलिंग्स हैं वो उसको प्रॉपर तरीके से अपने ओपन करके नहीं बता पा रहे हैं। मतलब यहाँ पर ये आ रहा है। मेन चीज़ क्या हो रही है कि फैमिली जैसे बोल रही है या फैमिली के हिसाब से आ, वो आपसे अलग हैं, ठीक है, उसके कहने के हिसाब से वो आपसे अलग हैं, वो आपसे बात नहीं कर रहे हैं और फैमिली उनके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा डाल रही है कि वो उनके हिसाब से जो है वो अपनी लाइफ को बनाए या उनके हिसाब से अपनी लाइफ को आगे बढ़ाएं। तो इस वजह से क्या हो रहा है ना कि आपके जो पर्सन है वो ना तो आपकी लाइफ की तरफ बढ़ पा रहे हैं और फैमिली की बात को मान रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इस वजह से उनको स्ट्रेस हो रहा है और पूरी तरीके से आपको खुल कर कह नहीं पा रहे हैं कि हाँ मेरी जो फीलिंग्स है वो आपको लेकर ट्रू है, भावना है वो ट्रू है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब फैमिली की वजह से बहुत ज़्यादा माइंड में ना उथल पुथल मची हुई है, तो क्योंकि फैमिली के अगेंस्ट जा नहीं पा रहे हैं। तो ये एनर्जीज यहाँ पर नज़र आ रही है। दूसरा आ, कुछ एनर्जीज मेरे को ऐसा दिख रही है कि Thirdparty बहुत ज़्यादा मतलब थर्ड पर्सन हो सकता है कि जो थर्ड पर्सन है ये आ, हो सकता है कि एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग जैसे मैं देख रही हूँ करियर भी हो सकता है और कोई ऐसा न्यू पर्सन या कोई एक्स भी इनका हो सकता है जो कि बहुत ज़्यादा मतलब पहले का कोई पास्ट उनका हो या कोई एक्स इनका हो जो उनको लाइफ में अचानक सडनली आ गया और उसको वो कमिट थे उससे कि मुझे, या फिर कोई एक ऐसा पर्सन, कोई न्यू पर्सन जो बहुत ज़्यादा मतलब इनकी क्लोज आ गया और वो आ, कहीं ना कहीं आपके पर्सन इस चीज़ को समझ रहे हैं कि उनको आ, उस पर्सन के साथ नहीं जाना चाहिए, ठीक है, लेकिन फिर भी जो है वो उस तरफ जो है वो बढ़ रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मतलब प्रेशर है या बहुत ज़्यादा स्ट्रेस की चीज़ है। दूसरी चीज़ यहाँ पर बिलीव एंड सक्सेस का कार्ड है, तो मतलब कहीं ना कहीं जो एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर ये आ रही है कि मतलब आ, कुछ सक्सेस की तरफ आपका रिलेशन बढ़ेगा। दूसरी चीज़ कहीं ना कहीं अगर जो विश्वास आपका बहुत ज़्यादा इस समय टूट गया है वो विश्वास भी हो सकता है कि क्योंकि एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग विश्वास जो है ना वो आपको अपने रिलेशन पर स्ट्रेस बहुत ज़्यादा इस समय हो रहा है आपको, या स्ट्रेस की वजह से आप परेशान हो रहे हो, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं बिलीव एंड सक्सेस का कार्ड है कि जैसे ईश्वर एंजल्स बोल रहे हैं कि सब कुछ जो है वो लाइफ में आपके आगे अच्छा ही होगा और बिलीव रखें, विश्वास रखें कि जो रिलेशन में डिस्टर्बेंस है, चाहे आपका मैरिड लाइफ हो या फिर आप दोनों का कोई भी रिलेशन हो, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं आपको सक्सेस मिलेगी। एंड बिलीव रखें, भरोसा रखें, क्योंकि यहाँ पर एनर्जीज इस तरह की दिखा रही है। एंड पर्सन का एनर्जीज दिख रही है कि वो बहुत ज़्यादा ब्लॉक उन्होंने शायद आपको किया है एंड ब्लॉक करने के बाद पूरी तरीके से मतलब यहाँ पर जो फैमिली है या फैमिली कोई ऐसा पर्सन हो सकता है कि जो उनको इमोशनली बहुत ज़्यादा मतलब अपनी बात मनवाना या इमोशनली बहुत ज़्यादा इस तरीके से उनको प्रेशराइज़ करना या बहुत ज़्यादा उनको बोलना जिससे कि मतलब एक कॉन्फिडेंस में लेकर अपने रिलेशन को आ, बनाए रखना फैमिली की तरफ से, ठीक है, आपके पर्सन के लिए। लेकिन आपके पर्सन जो है वो आपके रिलेशन को बहुत ज़्यादा मतलब उनकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस है आपकी और आपके रिलेशन की, लेकिन इस समय पर उनको कहीं ना कहीं पूरी तरीके से वो अपनी फैमिली का साथ देते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा हर्ट हो रहे हो या बहुत ज़्यादा आपसे वो ऐसा रूडली बिहेव कर रहे हो कि जो आपको लग रहा है कि मतलब आ, ये तो वो पर्सन ही नहीं है जो इस तरीके से पहले बिहेव करता था, अच्छी तरीके से रहते थे, हमारा पास्ट बहुत अच्छा था, लाइक इस तरह की चीज़ें। तो यहाँ पर हो सकता है कि फैमिली को हैप्पी करने के लिए या फिर फैमिली को खुश रखने के लिए वो उसके हिसाब से कोई डिसीज़न भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो फीलिंग्स निकल कर आ रही है एनर्जीज़ में चेंजेस एनर्जीज़ है कि आपके पर्सन की एनर्जीज़ में चेंजेस है, वो कहीं ना कहीं आ, आप किससे फीलिंग होते हुए भी एंड आपका साथ चाहते हुए भी, क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा है कि बहुत से एनर्जीज ऐसी हैं कि आपको मैरिज के लिए बोला था या फिर आप दोनों ऑलरेडी मैरिड हो, क्योंकि आपके पर्सन इस समय जो रिलेशन है वो आपके साथ उसको तोड़ना नहीं चाहते, उस रिलेशन में स्टेबल रहना चाहते हैं, बट वो अभी इस समय प्रॉपर तरीके से साइलेंस मुझे दिखाई दे रहे हैं, शांत दिख रहे हैं। मतलब जैसे कि किसी बहुत ज़्यादा किसी बाउंडेशन में या बहुत ज़्यादा किसी स्ट्रेस में आकर वो इस रिलेशन की तरफ आगे चाहते हुए भी नहीं बढ़ पा रहे हैं, क्योंकि उनको आ, कहीं ना कहीं अगेंस्ट नहीं जा पा रहे फैमिली के। तो यहाँ पर ये एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है। अभी आपकी एनर्जीज को भी चेक कर लेते हैं। ओके, I think आप बहुत ज़्यादा मैसेजेस कर रहे हो आपके पर्सन को, पास्ट की बहुत सारी बातें याद दिला रहे हो। I think energies मुझे यहाँ पर दिख रही है। एंड uh, देखो कुछ लोगों की एनर्जीज में तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि जो फ्यूचर है आपका वो आपका आपके पर्सन के साथ ही हो सकता है, क्योंकि uh, अगर ये फैमिली की वजह से उन्होंने अगर आपके साथ रिलेशन तोड़ दिया है और कहीं ना कहीं आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि अब ये इस रिश्ते में आगे जो है वो नहीं जाएंगे या कंटिन्यू नहीं करेंगे, फैमिली की बात मानकर ही जो है वो मैरिज करेंगे या फिर फैमिली की बात मानकर ही रिलेशन को आ, उस हिसाब से रहेंगे। तो यहाँ पर एनर्जीज मेरे को ऐसा दिख रही है कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप इस समय समझ रहे हो, ऑब्जर्व कर रहे हो, लेकिन यहाँ पर पेशेंस से रहना पड़ेगा, क्योंकि आपके पर्सन के साथ आपका जो फ्यूचर की एनर्जीज निकल कर आ रही हो, फ्यूचर आपका दोनों का एक साथ हो सकता है। मतलब अभी इस समय हो सकता है कि आप लोग की एनर्जीज स्ट्रक हो रही हो, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब एनर्जीज हो रही है, लेकिन आपके पर्सन को जैसे कि ऐसा लग एनर्जीज को देख कर लग रहा है कि मतलब रियलाइज़ हो रहा है इस चीज़ को कि हाँ कहीं ना कहीं उन्होंने मिस्टेक की, कुछ गलतियां थी उनकी जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में डिस्टर्बेंस हो रहा है। उन्हें पूरी तरीके से फैमिली को साफ बोल देना चाहिए था ताकि आप दोनों का रिलेशन आगे जाए। तो यहाँ पर जो एनर्जीज मिल रही है वो रीयूनियन की मिल रही है बहुत ज़्यादा, कि वो कहीं ना कहीं आपसे जो है वो रीयूनियन करेंगे और लौट कर वो आपके पास आएंगे। उनकी एनर्जीज में बहुत ज़्यादा आपको लेकर लव दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो कार्ड है उसके अकॉर्डिंग जो फ्यूचर है वो आपका भले ही इस समय आप लोगों के बीच में स्ट्रेस है, बहुत ज़्यादा स्ट्रक एनर्जीज है, वो कहीं ना कहीं आपके पर्सन आपको रिस्पॉन्स भी नहीं दे रहे हैं, आपसे दूर है या फिर नो कांटेक्ट में डाला हुआ है या प्रॉपर तरीके से फैमिली का थर्ड पर्सन के साथ है, लेकिन एनर्जीज आगे जाके चेंज हो रही है और वो एनर्जीज ओपन होती हुई दिखाई दे रही है और वो ओपन जो एनर्जीज होगी उसमें कहीं ना कहीं आपका जो साथ है वो यहाँ पर मुझे आगे के टाइम में पहले फ्यूचर जो है वो आपका स्टेबल दिखाई दे रहा है। और ये पर्सन जो अभी इस समय आपसे दूर हैं या बिना बताए पूरी तरीके से नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो गए हैं, वो आपको खुद से कांटेक्ट करेंगे। ऐसी एनर्जीज मुझे दिख रही है क्योंकि स्टेबल होना चाहते हैं एंड वो चीज़ें जो अभी नहीं हो पा रही वो थोड़े से टाइम के बाद आपकी स्टार्ट हो जाएंगी। मतलब यहाँ पर एनर्जीज आ रही है कि थर्ड पर्सन के प्रेशर की वजह से वो आगे नहीं बढ़ पा रहे, बट आगे की सिचुएशन क्लियर है एंड आप जो चाहते हो, क्योंकि अभी जो डिसीजन लिया है वो उन्होंने कहीं ना कहीं हो सकता है कि फैमिली की वजह से ले लिया हो और वो आपके साथ ना हो, क्योंकि इस समय आप हर्ट भी हो रहे हो और शायद आप उनको बहुत ज़्यादा बोल रहे हो, उनको रिक्वेस्ट कर रहे हो। तो मैं यहाँ पर यही बोलूँगी कि आप अपनी लाइफ को पॉजिटिव करें एंड पेशेंस रखें और आगे बढ़ें। लेकिन यहाँ पर जो पर्सन दिखाई दे रहे हैं, कुछ पर्सन ऐसे दिखाई दे रहे हैं जो पूरी तरीके से कहीं ना कहीं अपनी फैमिली को मनाएंगे या फिर फैमिली आपकी तरफ मतलब एक लव आ रहा है, लौट कर आ रहा है आपका पर्सन एंड पूरी तरीके से जैसे कि फ्यूचर की एनर्जीज देख रही हूँ उस एनर्जीज के अकॉर्डिंग आपकी रिलेशन की एनर्जीज इस समय पर रुकी है, बट आगे की energies going with the flow में जा रही है। एंड लव एवेंट्स का कार्ड है जो कि पूरे तरीके से यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है कि आपके चारों तरफ या आपकी लाइफ में प्रॉपर तरीके से जो खुशियाँ, जो सुख आप चाहते थे अपने पर्सन की तरफ से, वो आपको मिलेगा। सो यहाँ पर एनर्जीज दिख रही है। So I hope so connect की होगी मेरी रीडिंग। एंड पर्सनली कोई भी कांटेक्ट करना है कॉल ना करा करें कृपया करके, प्लीज़ आप लोग केवल व्हाट्सएप पर ही बात करें, नंबर वीडियो पर मिल जाएगा। And take care, bye bye.